हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
नहीं, मुझे छोड़ दो। मुझे, मुझे छोड़ दो।
तूने विदेश में अपना घर बसा लिया, मेरी कभी कोई चिंता नहीं की, और आज मेरे जीते जी तुम्हें मेरी जायदाद में हिस्सा चाहिए। मैं तुम्हें एक फूटी कौड़ी नहीं दूंगा।
तो क्या सब कुछ ऊपर ले जाएंगे पापा?
बस कीजिए भैया, आज आपने साबित कर ही दिया, रिश्ते नाते कोई मायने नहीं रखते आपके लिए।
तो तूने ही भड़काया पापा को अपने उस लवर के साथ मिलकर।
खबरदार जो तूने टीना से इस तरह से बात की तो इस प्रॉपर्टी में तुझसे ज्यादा अधिकार है उसका, समझा?
मैं अपनी जिंदगी का मकाम ढूंढ रही थी। मुझे हर रिश्ता झूठा लग रहा था। मुझे नहीं पता था ये मेरा अंत था, पर मेरे अंदर बसने वाली एक लड़की शायद आज मर रही थी।
मंडप छोड़ के क्यों भागी तुम? वहां पे तुम्हारे वजह से मेरे पेरेंट्स की कितनी इंसल्ट हो रही है पता है तुमको?
तुम्हारे साथ कोई फ्यूचर नहीं है मेरा। पता नहीं मुझसे पहले कितनी लड़कियों के साथ शादी की है तुमने।
दिमाग खराब हो गया क्या तुम्हारा?
तुम मरवाना चाहते हो मुझे? गोली चलवाई तुमने मेरे ऊपर।
गोली की आवाज लग रही है तुमको? तुम वो टायर फटने की आवाज थी वो। कान कच्चे क्या तुम्हारे?
तुम ना ज्यादा स्मार्ट मत बनो, बहुत अच्छे से जानती हूँ क्या चीज हो तुम।
अच्छा बहुत अच्छे से जानती है ना मुझे। चल ठीक है, चल फिर गाड़ी में बैठो, तू जाएगी।
छोड़, छोड़ो मुझे।
देखता हूँ कैसे नहीं जाती तुम। बैठो गाड़ी में।
नमस्कार, आदाब। क्राइम पेट्रोल सतर्क के आज के इस एपिसोड में मैं anup soni आप सबका स्वागत करता हूं। कभी रिश्ते हमें आजमाते हैं तो कभी हम रिश्तों को आजमाते हैं, लेकिन अगर रिश्ते जबरदस्ती के हों तो उनकी शुरुआत भी दर्दनाक होती है और उनका अंत भी। टीना को आभास हो रहा था कि उसका अंत नजदीक आ रहा था। किसी ने उसे जान से मारने की कोशिश भी की थी।
लेकिन किस्मत ने उसे जीने का एक और मौका दिया था, पर किस्मत अब एक और इम्तिहान लेने वाली थी। सिर्फ टीना का ही नहीं, कई जिंदगियों का, जिनका अंत लिखने के लिए एक ऐसा एक्सपेरिमेंट किया गया था जो इस केस को इस दशक का एक अद्भुत और खौफनाक केस बना रहा था।
मैडम बचाओ, मैडम मेरा पति बचाओ।
ये बचाएगी तुझको? हाँ? हाँ?
अरे छोड़ो छोड़ो, मर्द हो तो अपनी बीवी अपनी पत्नी के साथ कुछ भी करोगे।
तुझे कौन बचाएगा मेरे तो?
रुक जा, अभी पुलिस को फोन लगा के अंदर करती हूँ तुझे।
अरे तुम्हारी पुलिस, ओ मैडम, ये पुलिस की धमकी किसी और को देना समझी?
छोड़,
ये जो महिलाओं का अधिकार दिलाने के नाम पे तुमने जो धंधा खोल रखा ना, सब पता है हमको। अरे एक मिनट में पोल खोल दूंगा।
मुझे जो कहना है कह ले, लेकिन मेरी टीना मैडम के खिलाफ एक शब्द नहीं सुनूंगी मैं, समझा?
तूने मुझ पे हाथ उठाया? हाँ? मुझ पे?
चल बाहर निकल, बाहर निकल। तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो?
मम्मा, आप ये ड्रेस में ना बहुत ब्यूटीफुल लग रहे हो। मैं भी ना बड़े होके आप जैसी बनूं।
सुंदरता है ना, दिखावा होता है बेटा, और तुम्हें तो दुनिया से अलग करना है। जो मैं नहीं कर पाई ना, वो तुम करोगी ना। चलो अब जाओ तुम दोनों।
रूपल, तेरे दोनों बच्चे और पति ना बहुत ही अच्छे हैं।
चल चलते हैं, लेट हो रहा है।
अरे रूपल, कहाँ जा रही हो?
हाँ वो बस एक मीटिंग है, बस उसी के लिए जा रही हूँ।
पहले बता दिया होता तो कम से कम बेचारे मुर्गे की जान बच जाती।
फ्रिज में रख दो, कल बना दूंगी।
चिकन मैं बना देती हूँ, आखिर पड़ोसी ही तो पड़ोसी के काम आता है।
मेरी सांसें और तुम्हारी माँ की यादें बसी है इस घर में, अब मुझसे और कहीं नहीं बसा जाएगा। तू ही क्यों नहीं आती यहाँ रहने के लिए? हाँ
अच्छा पापा, आप अपना ख्याल रखिएगा, मैं इस वीकेंड पे पक्का आकर आपसे मिलूंगी।
ठीक है बेटा।
तुम प्लीज नहीं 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 नहीं।
पीछे हटिए, पीछे हटिए।
सर, घर में लूटपाट के निशान है।
और लड़की के माथे पर मर्द लिखा है, इसका क्या मकसद होगा?
सर, सर ये सुमित है। लाश को सबसे पहले इसी ने देखा।
विक्टिम का नाम क्या है?
टीना।
आपकी क्या लगती है?
सर वो सर मेरी मेरी फ्रेंड थी सर।
तो फैमिली कहाँ है?
सर वो अकेली रहती थी यहाँ पे, एन जी ओ के लिए काम करती थी सर वो। उसका बड़ा भाई यू एस में सेटल्ड है और उसके उसके फादर मुरादाबाद में रहते हैं।
आपको इस कत्ल के बारे में कब और कैसे पता चला?
सर दोपहर को टीना ने ही मुझे फोन किया था।
सुमित, सुमित मुझे बचा लो सुमित।
टीना, टीना क्या हुआ? Hello hello. Sir phone पे ना मुझको गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी, मैंने कॉल बैक किया, टीना ने उठाया नहीं, तो मैं सर भागा भागा यहाँ आ गया। टीना, टीना, टी...
क्या लगता है आपको ये सब किसने किया होगा?
सर मुझे कोई आइडिया नहीं लग पा रहा सर।
आपने उस फैमिली को तो इन्फॉर्म कर दिया होगा?
सर उसके फादर बीमार रहते हैं सर, मेरे मुझे समझ ही नहीं आ रहा मैं उन्हें क्या बताऊं।
मिश्रा, फैमिली का नंबर लो और उनसे कांटेक्ट करो। अच्छा। इसका कहना है कि जब टीना के फोन से इसे कॉल किया गया उसके बाद टीना पर गोली चलाएगी।
छोड़िए मुझे, मैडम थी मेरी, देखना है मुझे।
रेणु, आनंद।
सब मैं पास वाली बस्ती में रहती हूँ। टीना मैडम हम जैसी औरतों के हक के लिए लड़ती थी। बहुत औरतों की जिंदगी सुधारी उन्होंने, मेरी भी। इसलिए टीना मैडम का मेरे पति के साथ झगड़ा चलता था।
चल बाहर निकल, बाहर निकल।
तो ठीक है ना? हाँ, अब टेंशन मत ले, मैं अभी पुलिस को फोन करके अंदर करवाती हूँ उसे।
नहीं मैडम, पुलिस नहीं, आप बस मुझे तलाक दिलवा दो। सब गलती की मैंने, अगर उसे जेल भेज देती तो आज वो टीना मैडम का मर्डर।
आप कहना चाहती हो कि आपकी टीना मैडम को आपके पति ने मारा होगा?
जी सर, यही घर है साहब।
यही है तुम्हारा पति अमोल?
क्या हुआ साहब? मैंने तो इसको तीन दिन से हाथ भी नहीं लगाया।
टीना का मर्डर किया ना तूने?
टीना मैडम का मर्डर हो गया?
मर्डर हुआ है और उसका इल्जाम तेरी बीवी ने तेरे ऊपर लगाया है।
साहब ये कुछ भी बोल रही हैं। मैं तो सुबह ड्यूटी से आया हूं और तब से यहीं पर सोया हुआ हूं। अगर मैं आप लोगों को बोलूं इसने मर्डर किया तो आप लोग मान लोगे क्या?
सिक्योरिटी गार्ड है ना तू? सर्विस राइफल कहाँ है तेरा?
मैडम सर्विस राइफल तो ज्वेलरी शॉप के लॉकर में रखा रहता है ना, मैं साथ में लेके थोड़ी ना घूमूंगा। साहब मेरे को लगता है इसी ने कोई कांड किया और ये मेरे को फंसा रही है साहब,
झूठ बोल रहा है मैडम।
सही सही बता, तेरी बीवी टीना को क्यों मारेगी?
क्योंकि टीना औरतों का भला करने के नाम पे मेरी बीवी जैसी औरतों को फंसाती थी। मैंने विनीता को हजार बार बोला उसके चक्कर में मत पड़, वरना वो भी उसके बिस्तर पे चली जाएगी।
क्या?
हाँ मैडम, और मुझे तो लगता है विनीता को भी उसका चस्का लग गया था, इसीलिए तो मुझसे दूर दूर भागती थी वो। उन दोनों के बीच कुछ हो गया होगा, बाद में मेरी पत्नी ने उसका मर्डर कर दिया होगा और अब मुझे फंसा रही है।
साहब वो कुछ भी बक रहा है, वो खुद को बचाने के लिए मुझे और टीना मैडम को बदनाम कर रहा है।
लेकिन तुम्हारा पति तो बोल रहा है कि जब से नाइट ड्यूटी से आया है वो कहीं गया ही नहीं, वो सो रहा है। क्या टीना मैडम के घर जाते हुए तुमने अपनी आंखों से देखा था?
से टीना को शूट किया गया और अमोल गन चलाना जानता है, शायद वो अपनी बीवी को फंसा रहा है।
अमोल की सर्विस राइफल जब्त करो और बैलिस्टिक रिपोर्ट मंगवाओ जल्द से जल्द। ये दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे पर झूठ बोलने का इल्जाम लगा रहे हैं। दोनों से ठीक से पूछताछ करो और टीना की एन जी ओ में भी मिलो। टीना के माथे पर मर्द लिखा गया था। हो सकता है टीना से किसी की पुरानी रंजिश रही हो।
सर।
सर सर टीना की कॉल हिस्ट्री देखिए। बारह बजे सुमित को कॉल किया गया था, उससे ठीक दस मिनट पहले सुमित ने ही मिस कॉल किया था। और सर इन दोनों कॉल से पहले ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पे टीना के फादर को कॉल किया गया था।
सुमित के बयान के मुताबिक इस बारह बजे की कॉल के दौरान ही टीना का मर्डर हुआ। टीना की अपने फादर से क्या बात हुई, हमारे लिए जानना जरूरी है। टीना के फादर को बुलाओ।
सर।
वाह सोनिया, तुम आज अपनी मम्मी से भी सुंदर लग रही हो।
आंटी पर मम्मी कहती है कि खूबसूरती सिर्फ एक दिखावा है, बाकी असल में तो।
हाँ हाँ ठीक है, बाकी बातें गाड़ी में चल के करेंगे, ठीक है?
हाँ।
अच्छा
अरे सोनिया, तुम कहाँ जा रही हो?
अब विकास, आज मैं तुम्हारे साथ होमवर्क नहीं कर पाऊंगी, मैं अपनी मम्मी की पार्टी में जा रही हूँ।
तो तुम अपना होमवर्क कब करोगी?
अरे बेटा आज सोनिया का होमवर्क तुम ही कर दो ना। हाँ
नाइस आइडिया पापा। विकास, आज तुम भी मेरा होमवर्क कर लो प्लीज।
बेटा लेट हो गया है, तुम्हारी मम्मी तुम्हारा वेट कर रही होंगी ना, हम लोग चलते हैं, है ना? चल।
बाय।
विजय जी, आप पे क्या गुजर रही है मैं समझ सकता हूँ, लेकिन तहकीकात को आगे बढ़ाने के लिए हमारे लिए जानना ज़रूरी है कि आपकी टीना से फ़ोन पर जब आखिरी बार बात हुई उस वक्त टीना कहाँ थी?
अच्छा पापा एक मिनट होल्ड करिए आप, मैं घर पहुंच गई हूँ, ऑटो वाले को फेयर दे देती हूँ।
तो तब टीना ऑटो से घर पहुंची थी?
जी सर।
टीना से बात करने के बाद आपकी उसके दोस्त सुमित से कोई बात हुई थी?
सुमित से?
जी, सुमित ने हमें इन्फॉर्म किया टीना ने कत्ल के दौरान सुमित को फ़ोन किया था। विजय जी, टीना के माथे पर खून से मर्द लिखा था। आपकी बेटी का ऐसा हश्र कौन कर सकता है?
पता नहीं सर, लेकिन लेकिन सर टीना सुमित को फोन क्यों करेगी? टीना तो छह महीने पहले ही सुमित को छोड़ चुकी थी।
छोड़ चुकी थी मतलब दोनों का अफेयर था या?
सर छह महीने पहले दोनों की शादी होने वाली थी, लेकिन सुमित एक नंबर का कमीना इंसान है। वो जबरदस्ती टीना से शादी करना चाहता था। बड़ी मुश्किल से पीछा छुड़ाया हमने उससे।
ये आंटी कहाँ रह गई?
चिंता मत कीजिए, आ जाएंगी।
ये क्या कर रहे हो तुम? आंटी कहाँ है? पता मुझे क्या है ये सब?
मैडम
मैं आंटी को सब बता दूंगी।
ए, चल निकल। क्या कर रहा है? हाँ क्या कर रहा था? चल निकल यहाँ से। बेटा I am so sorry late हो गया, ठीक हो ना?
वो ये तुम्हारे मम्मी के फ्रेंड है, हमारे साथ पार्टी में चल रहे हैं।
सर आप एक काम करिए, आप मेरे कॉल डिटेल्स चेक कर लीजिए। जब टीना का मर्डर हुआ था तो उसने मुझे फोन किया था, मैं मैं अपने घर पे था, तो मैं उसका मर्डर कैसे कर सकता हूँ सर?
प्लान तो तूने फुल प्रूफ बनाया, टीना की सुपारी दी और किलर को कहा कि टीना को मारने से पहले मेरे नंबर पर कॉल करना, ताकि जब हम तुमसे पूछताछ करें तो कॉन्फिडेंस से ये कॉल डिटेल की बात कर सके।
सर ऐसा कुछ नहीं हुआ था सर।
टीना तुम्हें कॉल क्यों करेगी? तेरा और टीना का चैप्टर तो छह महीने पहले क्लोज हो चुका था।
सर चैप्टर क्लोज नहीं हुआ था सर। माना कि मैं उससे अलग हो चुका था, लेकिन अभी भी मैं उसे अपनी लाइफ में वापस लाने की कोशिश कर रहा था सर।
तुम अब क्या करने आए हो यहाँ पर?
दुख दर्द सिर्फ तुम्हारी जैसी औरतों को नहीं होते टीना, मेरे जैसे मर्दों को भी होते हैं, जो तुम्हारी जैसी औरतों की गलतफहमी के शिकार बन जाते हैं।
मुझे तुम्हें लेकर कोई गलतफहमी नहीं हुई थी,
मेरे जो भी अफेयर्स थे वो सब पास्ट में थे। तुमसे मिलने के बाद मैं सब कुछ खत्म कर चुका हूँ।
और अब हमारे बीच भी सब कुछ खत्म हो चुका है। अब मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है।
तो जब तेरी हर कोशिश नाकाम हो गई, तेरे सर पे भूत सवार हो गया टीना को मारने का।
सर टीना को मारने का भूत तो उसके भाई पे भी सवार हुआ था। छह महीने पहले टीना पे गोली चलवाई थी, उसको मारने की कोशिश की गई थी।
दिमाग खराब हो गया क्या तुम्हारा? किसने भड़क?
सर टीना को तब भी लगा था कि उस पर गोली मैंने चलवाई थी, लेकिन उसका दिल जानता था उसको मरवाने की कोशिश उसके भाई ने की थी। सर आप उसके भाई का मोटिव क्यों नहीं पता करते हैं सर?
करेंगे, पहले तेरा मोटिव पता कर ले। मिश्रा
सर, सर
कत्ल वाले दिन टीना जिस ऑटो रिक्शा में अपने घर पर आई थी, वो उस ऑटो रिक्शा का पता लगना जरूरी है। जितनी जल्दी हो सके उसका पता लगवा।
सर सर ये अमोल तो बहुत पहुंची चीज निकला। ये गन लेकर ज्वेलरी शॉप पे ड्यूटी करता था।
ये तो नकली है।
सर अमोल की एजेंसी वालों का कहना है कि उन्होंने उसे असली गन दी थी, लेकिन ये बिल्कुल वैसी दिखने वाली नकली गन है।
अमोल कहाँ है?
कल वो नाइट ड्यूटी के लिए गया था साहब, तब से लौटा ही नहीं है।
वो ड्यूटी पर गया ही नहीं, भाग के कहाँ जा सकता है?
वो तो नहीं मालूम साहब, लेकिन हाँ, कल घर से निकलते हुए किसी औरत से फोन पर बात कर रहा था।
अरे हाँ बाबा, इस बार आऊंगा तुम्हारी सारी शिकायतें दूर कर दूंगा बस। अरे इस बार मैं हमेशा के लिए तुम्हारे पास रहने के लिए आ रहा हूं, ठीक है?
जिससे अमोल फोन पर बात कर रहा था वो औरत कौन थी?
नहीं मालूम साहब, लेकिन हाँ, जरूर उस औरत से अमोल का चक्कर चल रहा है।
अमोल की सर्विस राइफल नकली है, असली वाली कहाँ है?
नहीं मालूम साहब।
अमोल के लिए लुकआउट नोटिस जारी करो और उसके कॉल रिकॉर्ड में उस औरत का नंबर देखो जिसके पास वो जा सकता है।
आ गया अपनी लेनदार का फोन।
बहुत दे दिया इंटरेस्ट, अब वसूलने की बारी है हमारी।
रेखा, पुष्पा, मैंने तुम दोनों की हालत देखकर तुम्हारी मदद की थी, लेकिन तुम में तो कोई इंसानियत बची ही नहीं है। अगर अगले सात दिन के अंदर मेरे डेढ़ लाख रुपए नहीं मिले ना मुझे, तो अंजाम बहुत बुरा होगा। अनिकेत सोच, सात दिन के बाद इन लड़कियों का करना क्या है?
सर ये बात सही है कि टीना और मेरे बेटे के बीच में बंटवारे को लेकर के मनमुटाव था, लेकिन काफी टाइम से मेरा बेटा तो यू एस में है।
लेकिन छह महीने पहले जब टीना की शादी हो रही थी तो उस वक्त तो यहाँ था और उस वक्त भी टीना पे अटैक हुआ था। आपने ये बात हमें पहले नहीं बताई।
सर उस वक्त भी टीना पे कोई गोली नहीं चली थी, वो उसका वहम था।
पापा, अगर सुमित मुझे मरवाना चाहता तो फिर वो मेरे पीछे क्यों आता? मुझे तो समझ नहीं आ रहा ये मेरा वहम था या।
टीना, ये सब तेरा वहम ही है।
नहीं, मुझे क्या लगता है कि हमें एक बार पुलिस को इतला कर देना।
पुलिस के पास जाने की कोई जरूरत नहीं है। अगर पुलिस के पास जाएंगे तो इधर उधर की बातें होंगी, और वैसे भी इसके मंडप छोड़ के भागने का हमारा मजाक बन चुका है। तो ये सब रफा दफा करो और इसके लिए कोई दूसरा लड़का ढूंढो और इसकी शादी करो।
तो आपको अपने बेटे करण पर तब भी शक नहीं था और अब भी नहीं।
सर वो मेरा बेटा है, कुछ भी हो वो अपनी बहन के साथ इतनी घिनौनी हरकत नहीं कर सकता।
सोनिया, क्या हुआ तुझे? तू स्कूल भी नहीं आती। मैं तेरा बेस्ट फ्रेंड हूं ना, बोल मुझे क्या प्रॉब्लम है?
रो मत बेटा, रो मत बेटा। विकास तू अंदर जा। रोते नहीं बेटा, शांत हो जा। तेरी नेहा आंटी को है ना, मैं छोड़ूंगी नहीं।
हम्म, तेरी बीवी भले ही मेरी दुश्मन, लेकिन तू तो मेरा अजीज है ना।
अजीज बोल के मुफ्त का सौदा मत कर, चल पैसे निकाल।
हम्म, ये ले। अरे अरे साला, पैसे सूंघते तेरे पैर ठीक हो गए।
सर, बैलिस्टिक रिपोर्ट आ गई है। टीना को ए के फोर्टी सेवन से शूट किया गया।
सिक्योरिटी गार्ड अमोल की सर्विस राइफल जरूर गायब है, पर ये ए के फोर्टी सेवन ये किसके हाथ लग गई जिसने टीना का मर्डर कर दिया?
सर, कोई सुपारी किलर हो सकता है।
पर क्या कोई सुपारी किलर ए के फोर्टी सेवन इस्तेमाल करेगा? ए के फोर्टी सेवन तो टेररिस्ट एक्टिविटी में भी इस्तेमाल होती है।
सर, छह महीने पहले जो टीना पर अटैक हुआ था उस वक्त कौन सी गन इस्तेमाल हुई होगी?
उसका पता तभी चल सकता था अगर उस वक्त उसकी रिपोर्ट की गई होती।
सर अगर पर्सनल एंगल को देखें तो सुमित और टीना की छह महीने पहले शादी होने वाली थी। अगर उस अटैक में टीना के भाई का हाथ ना हो तो कोई जिल्टेड लवर भी हो सकता है जिसे उस वक्त भी टीना को मारना।
ये जिल्टेड लवर कोई सुमित की एक्स गर्लफ्रेंड भी हो सकती है जो सुपारी किलर से कनेक्टेड हो।
ठीक है सर, मैं इस एंगल पर काम करती हूँ।
शाश्विता, फिलहाल हम इस रिसेंट अटैक पे फोकस करते हैं, खबरों को काम पे लगाओ।
सर।
ये कौन सा शूटर आ गया? ये ए के फोर्टी सेवन लेकर घूम रहा है।
पुलिस ना तो उस शूटर को लेकर सही थ्योरी बना रही थी और ना ही टीना के मर्डर के मोटिव को लेकर पुलिस एकमत थी। पुलिस ओवर कॉन्फिडेंट थी कि वो टू प्लस टू करके बहुत जल्द असली कातिल तक पहुंचने का रास्ता तलाश लेगी और पुलिस किसी रेगुलर इन्वेस्टिगेशन की तरह से कई हिस्ट्री शीटर्स और इलीगल आर्म डीलर्स को उठा रही थी। सिक्योरिटी गार्ड अनमोल भी प्राइम सस्पेक्ट था, लेकिन सिर्फ वही नहीं, उसकी राइफल भी काफी वक्त से गायब थी। टीना के एन जी ओ से जुड़ी बातें भी पता की जा रही थी, लेकिन यह पता करना आसान नहीं था कि किसने और क्यों मृत टीना के माथे पर मर्द लिख दिया था।
सर अमोल के कॉल रिकॉर्ड्स में सभी नंबर खंगाले, ऐसी किसी भी औरत का पता नहीं चला जिससे उसका अफेयर हो या फिर वो उसके पास गया।
तो अमोल की बीवी विनीता कहीं तो झूठ तो नहीं बोल रहे? अमोल और उसकी सर्विस राइफल गायब करने के पीछे कहीं उसका हाथ तो नहीं? उसकी भोली सूरत पे मत जाना, हो सकता है वो ए के फोर्टी सेवन वाले शूटर से कनेक्टेड हो।
लेकिन सर अमोल ने टीना और विनीता के कैरेक्टर पर जो सवाल उठाया था उसके बारे में भी कुछ नहीं पता चला। टीना के एन जी ओ से जुड़े हुए लोगों से भी पूछताछ की, वहां पे भी कोई एंगल नजर नहीं आ रहा।
टीना जिस ऑटो में कत्ल वाले दिन अपने घर पहुंची थी, उसका कुछ पता चला?
नहीं सर, वहां कोई सी सी टी वी नहीं है, आसपास किसी ने कुछ देखा भी नहीं। उस ऑटो वाले को ढूंढना पॉसिबल नहीं लग रहा है सर।
सर एक काम की इंफॉर्मेशन मिली है, टीना का भाई करण पिछले बीस दिनों से इंडिया में ही है और वो बीस दिनों से अपनी वाइफ के घर दिल्ली में रुका हुआ था।
तेरी माँ ने मुझसे शादी इसलिए की थी क्योंकि मैं पराठे अच्छे बनाता हूँ।
तभी मम्मी इतनी मोटी थी।
वो एकदम टेंशन फ्री लेडी थी। बस तेरे भाई के यू एस जाने के बाद में उसके गम में बीमार होती रही और तेरा भाई उसे मिलने एक बार भी नहीं आया।
मुझे छोड़ दो।
सर मैं बीस दिन पहले दिल्ली ज़रूर आया था, लेकिन अपनी वाइफ के साथ लाहौल स्पीति घूमने चला गया था।
तो आपके अपने फादर और सिस्टर के साथ इतने रिलेशन खराब हैं कि बीस दिन से आप इंडिया में हो और उन्हें इन्फॉर्म तक नहीं किया।
एक्चुअली सर मैं लाहौल स्पीति से वापस आने के बाद अपनी Family को सरप्राइज देना चाहता था और और मुझे टीना के मर्डर के बारे में पता चला।
जब भी आप इंडिया से बाहर जाओ हमें बता कर जाना।
श्योर सर, मैं आपको अभी बता देता हूँ कि मैं सात दिन के बाद यू एस वापस जा रहा हूँ। If you don't mind, can I go now?
Yes please.
Thank you.
अगर इसने वाकई कुछ किया है तो हमें सात दिन के अंदर अंदर इसके खिलाफ सबूत जुटाने होंगे ताकि हम इसे यू एस जाने से रोक सकें, क्योंकि अगर एक बार ये यहाँ से निकल गया तो इसे पकड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
सर सर नरेंद्र नगर में एक और लाश मिली है।
गले पर खरोच के निशान,
लूट के इरादे से हत्या की गई होगी।
ये शायद कातिल के पैरों के निशान।
सर,
शायद ये विक्टिम का फोन होगा।
सर ये पर्स मिला है, इसके अंदर पैसे तो नहीं है लेकिन ये क्रेडिट कार्ड और ये विजिटिंग कार्ड है।
Sheetal estate agent.
ये, ये तो शीतल मैडम, लेकिन
शीतल की लाश हमें नरेंद्र नगर में मिली। तुम शीतल से आखिरी बार कब मिले थे?
मैडम आज सुबह मैं उनके घर गया था दुकान की चाबी लेने।
पुनीत, पुनीत रुक जा, पुनीत
क्या हुआ मैडम, क्या हुआ पुनीत को?
अपने बाप के लिए पैसे चोरी करके लेकर जा रहा है। मुझे पता है कि वो आदमी अब इसकी जिंदगी भी बर्बाद करके छोड़ेगा।
मैडम बोल रही थी वो जाकर अपने पति से बात करेंगी और फिर दुकान पे आएंगी। मैं काफी टाइम से मैडम का और उनके बेटे पुनीत का फोन ट्राई कर रहा हूँ, लेकिन दोनों का फोन बंद था।
शीतल का पति शीतल से अलग रहता है?
जी मैडम, दोनों के आपस में बनती नहीं थी।
कहाँ रहता है शीतल का पति?
रूपल, सोनिया, रूपल, कहाँ रह गए लोग? सोनिया, सोनिया, तूने मेरी बेटी के साथ अच्छा नहीं किया। हम दोनों की मौत का जिम्मेदार तू और नेहा है।
सर किसी ने आपसे झूठ बोला, मुझसे न पुनीत मिला ना मेरी बीबी शीतल।
तेरी बीवी शीतल का कत्ल हो चुका है और तेरे बेटे पुनीत का फोन बंद है। अब अगर तुमने कुछ भी छुपाया।
मैं कुछ नहीं छुपा रहा हूं।
पुनीत, कहाँ था तू? तुझे पता है तेरे मम्मी के साथ क्या हुआ?
अनिकेत ने बताया कि तुम अपने पापा से मिलने गए थे, तब तुम्हारी माँ भी वहां आई थी।
नहीं सर, मैं तो पापा के पास ही जा रहा था, तो माँ के नंबर से मुझे एक वीडियो कॉल आया।
पुनीत मुझे बचा ले, मैं नरेंद्र नगर में हूँ।
माँ कौन है माँ?
मूछें। और जब हमें तुम्हारी माँ की बॉडी मिली तो उस पर कोई मूछें नहीं थी।
लेकिन सर वीडियो कॉल में मैंने खुद देखा था, माँ की मूछें बनी हुई थी और वो औरत।
औरत? तुम्हारी माँ को किसी औरत ने मारा है?
उसका हाथ नजर आ रहा था, उसने रेड कलर की नेल पॉलिश लगाई हुई थी और उसने मेरी माँ पे गोली चला दी।
तुम्हें क्या लगता है कौन औरत होगी जो शीतल को ऐसे मार सकती है?
सर माना कि हमें शीतल मैडम का उधार देना था, लेकिन आज ही हमने एक किश्त चुकाई है।
ये लो, पूरे पांच हजार है।
शीतल मैडम ने सात दिन की मोहलत दी थी हमें, छठे दिन ही पूरी किश्त चुका दी है हमने।
कत्ल करने के बाद किश्त चुका दी ताकि तुम लोगों पर किसी को शक ना हो।
सर हमने शीतल मैडम को नहीं मारा।
तुम दोनों शीतल का फोन कभी नहीं उठाती थी, पर पिछले दो दिनों में तुम लोगों ने शीतल को इतने फोन किए, क्यों? शीतल को नरेंद्र नगर तुम लोगों ने बुलाया था ना?
नहीं सर, बल्कि शीतल मैडम खुद हमें बार बार फोन करके जान से मारने की धमकी दे रही थी।
वो धमकी दे रही थी और तुम लोगों ने सही में मार दिया? वो गन कहाँ है जिससे शीतल को मारा? वो गन कहाँ है?
कौन सी गन सर? हमने कुछ भी नहीं किया।
टीना के कत्ल के दौरान उसके दोस्त सुमित को कॉल किया गया और शीतल के कत्ल के दौरान उसके बेटे पुनीत को वीडियो कॉल की गई।
सर टीना के माथे पर मर्द लिखा है और पुनीत ने बताया कि हत्या के वक्त शीतल की मूछें बनाई गई थी।
जबकि हमें शीतल की बॉडी पे ऐसा कुछ नहीं मिला।
सर लेकिन शीतल की बॉडी कीचड़ में मिली थी, हो सकता है बारिश की वजह से उसकी मूछें धुल गई हों।
ना तो दोनों विक्टिम का आपस में ताल्लुक है और ना ही दोनों को सेम वेपन से शूट किया गया। कहीं ऐसा तो नहीं ये दोनों केसेस अलग अलग हैं, हम इन्हें जोड़कर अपना वक्त बर्बाद करें।
टीना के केस में अमोल के अलावा टीना के भाई करण, सुमित और अमोल की बीवी विनीता के भी एंगल्स नजर आ रहे थे। लेकिन सिर्फ अमोल के पीछे भागकर कहीं पुलिस गलती तो नहीं कर रही थी। वहीं इसी दौरान एक दूसरे इलाके में मुकेश नाम के आदमी का मर्डर हुआ था। इन सभी केसेस की बैलिस्टिक रिपोर्ट बनाने वाली फोरेंसिक टीम एक ही थी और इस फोरेंसिक टीम ने अचानक पुलिस को चौंका दिया।
आदिल जी, मैं खुद हैरान हूँ। साहिबाबाद वाले मुकेश के मर्डर में जो गन इस्तेमाल हुई थी उसी गन से टीना का मर्डर हुआ है। एंड इनफैक्ट शीतल के मर्डर में भी वही गन इस्तेमाल हुआ है,
One second Maheshwar. Ballistic report में आपने साफ साफ लिखा है कि टीना की बॉडी में ए के फोर्टी सेवन की बुलेट मिली है और शीतल की बॉडी में थ्री not three की, और अब ये मुकेश की बॉडी में एट एम एम पिस्टल की। How come you still saying कि तीनों को एक ही गन से शूट किया गया है?
क्योंकि तीनों बुलेट्स में मार्किंग सेम है और तीनों बुलेट्स एक ही नोजल से निकली है। You know, जब एक गन बनाते हैं तो उसके नोजल में आयरन का एक निशान छुपता है जो हर गन में अलग अलग होता है। जैसे हमारे हथेलियों पे रेखाएं अलग अलग होती हैं।
पर मैंने अपने पूरे करियर में ऐसी कोई गन नहीं देखी जो एक ही गन में तीन अलग अलग किस्म की बुलेट फिट हो जाए। I think कुछ कंफ्यूजन है। I suggest कि आप अपनी रिपोर्ट पर एक बार फिर से गौर करें। ऐसी कोई गन हो ही नहीं सकती, it's impossible.
Sure, मैं फिर से गौर करूंगी, पर आप भी एक बार गौर कीजिए, शायद ये तीनों केसेस कनेक्टेड हो।
हेलो, तुम नजर रखो, हम अभी पहुंचते हैं। सर, अमोल के ठिकाने का पता चल गया।
साहब मैंने टीना मैडम को नहीं मारा साहब, मैं सच बोल रहा हूँ।
किसी से मरवाया होगा, किसी औरत से, किसी ऐसी औरत से जिसके साथ तेरा चक्कर था।
मेरा किसी से कोई चक्कर उक्कर नहीं है साहब।
तो भागा क्यों था?
वो साहब मैं इसलिए भागा था क्योंकि आप लोगों ने मुझसे मेरी सर्विस राइफल मांगी थी और वो राइफल मैंने किसी को बेच दी थी,
किसको बेची?
टिल्लू को साहब।
टिल्लू कहाँ मिलेगा?
साहब वो मेरठ का रहने वाला है साहब, इससे ज्यादा मुझे उसके बारे में कुछ नहीं मालूम।
टीना के भाई करण को इंडिया से बाहर जाने से रोकने के लिए पुलिस के हाथ कोई सबूत नहीं लगा था। वहीं अमोल को पकड़ने के बाद पुलिस एक टिल्लू नाम के इलीगल आर्म डीलर को ढूंढ रही थी। लेकिन टीना, शीतल और मुकेश पर गोली चलाने वाली अगर कोई औरत थी तो वो कौन थी?
सर, वैशाली में एक और औरत को शूट किया गया है। वहां के कांस्टेबल से पता चला। पुलिस अभी तक क्राइम सीन पर पहुंची नहीं है।
वैशाली पुलिस से कांटेक्ट करो, उनसे कहो कि हम भी क्राइम सीन पर विजिट करना चाहते हैं। हो सकता है चौथा मर्डर हमारे केसेस से कनेक्टेड हो।
सर ये औरत नेहा शरद है।
टीना और शीतल मर्डर केस में भी इसी तरह का क्राइम सीन क्रिएट किया गया। आपको इसका फोन मिला? क्योंकि टीना और शीतल के मर्डर के वक्त कातिल ने उनके फोन से लास्ट कॉल किया था और उस कॉल के दौरान ही दोनों का मर्डर हुआ।
सर इस लेडी का फोन बंद है। ये लेडी यहीं अकेले रहती थी और इसको मैं बहुत अच्छी तरह से पहचानता हूँ। ये एक सेक्स रैकेट चलाने के जुर्म में अंदर भी हो चुकी है। सर ये नेहा शरद मुरादाबाद की रहने वाली थी। ये पिछले बारह सालों से इसी धंधे में थी।
मुरादाबाद, नेहा मुरादाबाद की रहने वाली, टीना भी मुरादाबाद की रहने वाली थी। हो सकता है टीना इस नेहा को जानती हो।
नहीं सर, मैं इस औरत को नहीं जानता।
इसका नाम नेहा है, गौर से देखिए, शायद इसे कभी आपने अपनी बेटी टीना के साथ देखा हो।
नहीं सर।
सर
कमेंट।
सर मैंने क्रिमिनल्स का डेटाबेस चेक किया है, उसमें एक तपन उर्फ टिल्लू का रिकॉर्ड मिला है जिसे अमोल ने अपनी राइफल बेची थी। सर ये तपन मेरठ में एक लूट की वारदात में शामिल था, काफी टाइम से फरार है।
मिश्रा, मुझे टिल्लू चाहिए। खबरों को काम पे लगाओ, कुछ भी करो, लेकिन टिल्लू को ढूंढ निकालो।
सर सर
मिश्रा ये शाश्विता कहाँ आज?
सर वो तो आज सुबह से नहीं आई।
ठीक है
Excuse me sir.
आइए मिश्रा जी।
आदिल जी, जो नेहा शरद के बॉडी से बुलेट मिली है वो seven point six five M M rifle gun की है और उस पे भी वही मार्किंग्स हैं।
आप कहना चाहती हैं कि चारों बुलेट्स सेम गन से फायर किए गए?
जी।
ये किलर कोई औरत है, लेकिन ये औरत एक ऐसी गन इस्तेमाल कर रही है जो एक ही गन में चार अलग अलग तरह की बुलेट्स फिट हो सकती है। इम्पॉसिबल।
पुलिस जिसको इम्पॉसिबल मान रही थी, क्या वो वाकई पॉसिबल हुआ था या क्रिमिनल पुलिस के दिमाग के साथ खेल रहा था? उस गन की पहेली को सुलझाने के लिए पुलिस ने अब गैर कानूनी हथियारों की डील करने वाले एक कुख्यात अपराधी टिल्लू को खोज निकाला।
साहब मानता हूं मैंने अमोल की राइफल खरीदी थी, लेकिन मेरा इन मर्डर से कोई वास्ता नहीं है साहब।
अब जब पूछ रहा हूं ध्यान से सुन और सोच के बोल, क्या तूने कभी कोई ऐसी गन खरीदी या बेची है जो एक ही गन में चार बुलेट्स ऑपरेट हो पाए? एट एम एम और सेवन पॉइंट सिक्स फाइव rifle, एक गन चार बुलेट्स।
क्या साहब, दस साल से इस धंधे में हूं मैं, मैंने कभी ऐसे गन के बारे में सुना ही नहीं है।
एक सरफिरा लड़का था, वो गन बनाने वाली फैक्ट्री में काम करता था और मैं वहाँ माल का लॉट लेने जाता था साहब। मार्जिन नहीं है भाई, पचपन हजार में चारों दे दे।
ये तो एक गन का दाम है जनाब। वैसे अगर तुम बोलो तो तुम्हारे लिए ऐसी गन बना सकता हूं जिसमें चारों गन की बुलेट डले। बना दूं?
उसने ये बात मजाक में बोली थी, शायद उसने पॉसिबल कर दिया हो।
कौन है वो लड़का? कहाँ मिलेगा?
तो मिली मेरे घर वालों से तुम? हाँ तो बोलो, क्या जानना है तुम्हें?
विकास, तुम्हारी दोस्त सोनिया सोनिया और उसकी माँ को इस नेहा ने प्रोस्टिट्यूशन रैकेट में डाला था, जिसमें सोनिया का बाप भूपेन भी शामिल था। माँ बेटी की सुसाइड के बाद से भूपेन गायब है। तुम जानते हो वो कहाँ है?
भूपेन गायब नहीं हुआ था, मैंने मारा था उसे और नेहा ने गाड़ा था। टीना मेरी और सोनिया की क्लासमेट थी, लेकिन टीना हमेशा मेरा मजाक उड़ाती थी ये बोलकर कि तू तो लड़कियों जैसा है। लेकिन सोनिया सोनिया मेरी हमदर्द थी, पर सोनिया का बाप भूपेन एक नंबर का कमीना था। भूपेन ने मेरा बचपन छीन लिया और नेहा नेहा भूपेन जैसे कई आदमियों के सामने मुझे पेश करती थी लड़की बना के। मेरा एक मोलेस्टर था जो गन डीलर भी था, लेकिन वो अच्छा आदमी था। उसने मुझे घर भी छोड़ा, लेकिन अपने घर वालों के साथ भी मैं मैं अपने अतीत में जलता रहा। और फिर एक दिन टीना मुझसे टकराई,
बड़े होने के बाद तुम थोड़ा मर्द जैसे दिखते हो, लेकिन तुम्हारी बॉडी लैंग्वेज तो। अरे सॉरी यार, बुरा मत मानना, मैंने बस ऐसे ही कह दिया।
मेरा खून खौल गया और मैंने उसे मारने की ठान ली। और फिर वो गाजियाबाद चली गई, लेकिन छह महीने के बाद मैंने उसे ढूंढ लिया।
तुम?
मुझे लड़की बोलना बहुत पसंद है ना तुझे? अब तो देख मैं लड़की बनके कैसे अपनी मर्दानगी दिखाता हूं। उसकी मौत का डंका बजाना था ना मुझे, मिला दिया फोन और मार दिया उसे। अब मैं तेरा डंका बजाऊंगा।
शाश्विता फोन क्यों नहीं उठा रही?
अगर मैं मर गया तो मेरे साथ बहुत सारे राज दफन हो जाएंगे। जानना नहीं चाहोगे मुकेश को कैसे मारा? तुझ में मुझे भूपेन नजर आता है।
कौन भूपेन?
और उस नेहा को तो मैं बारह साल से ढूंढ रहा था।
तूने टीना के माथे पे मर्द क्यों लिखा? शीतल की मूछें क्यों बनाई?
जो औरतें मर्द बनने की कोशिश करती हैं ना, उनका यही हाल करता हूं। तेरे जैसी औरतें जो औरतों के हक के लिए लड़ती हैं ना, मुझे बहुत बुरी लगती हैं।
उस गन ने कई मासूम लोगों की जान ली। इस गन का पहला शिकार टीना थी, लेकिन वो निशाना चूक गया। अगर टीना ने इस हमले की जानकारी पहले ही पुलिस को दे दी होती तो वो दोबारा निशाना नहीं बनती और शायद बाकी के विक्टिम्स भी बच सकते थे। लेकिन हमें आरोपी विकास की मानसिकता को भी समझना होगा। माना कि अपराध अपराध को ही जन्म देता है, लेकिन बारह साल पहले रूपल, सोनिया और विकास जिन अपराधों का शिकार हुए थे, उन्हें अगर सही तरीके से इन्वेस्टिगेट किया जाता तो एक मासूम बच्चे को इतना बड़ा अपराधी बनने से रोका जा सकता था। अब मैं anup soni आपसे विदा लेता हूं। फिर मुलाकात होगी क्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें क्राइम पेट्रोल सतर्क। जय हिंद।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.